हम कर रहे हैं इलेवेंथ होम साइंस का चैप्टर नंबर सिक्स, संचार माध्यम और संचार प्रौद्योगिकी। पिछले वीडियो में हमने बात की थी संचार का अर्थ क्या होता है और हमने किए थे इसके वर्गीकरण, एक तरफा, दो तरफा, अंतर्व्यक्तिक, अंतराव्यक्तिक, जनसंचार, समूह संचार, श्रव्य, दृश्य और बहुत बहुत सारे हमने वर्गीकरण की बात की थी। आज के वीडियो में हम बात करेंगे प्रोसेस ऑफ कम्युनिकेशन, यानी कि ये जो संचार की प्रक्रिया होती है वो कैसे चलती है। तो आइए शुरू करते हैं हमारा चैप्टर। किसी भी माध्यम के जरिए प्रेषक से प्राप्तकर्ता तक सूचना अथवा विषय के संप्रेषण की जो प्रक्रिया है संचार की प्रक्रिया कहलाती है। यानी कि अगर हम बात करें इसके अर्थ की, संचार की प्रक्रिया का अर्थ क्या है, तो किसी भी माध्यम के जरिए, देखिए हम इसे एक छोटे से उदाहरण से समझ लेते हैं। आज मैं आपको ये लेसन पढ़ा रही हूँ तो आप तक ये लेसन जो पहुँच रहा है उसका कोई ना कोई माध्यम है। इंटरनेट है, आपकी टीवी है, आपका फ़ोन है, ये चैनल है, ekaksha, कोई भी माध्यम है उसी के जरिए आप तक ये लेसन पहुंच रहा है। और प्रेषक से प्राप्तकर्ता तक, प्रेषक यानी कि सेंडर, आज का जो वीडियो है इसमें सेंडर कौन है, मैं हूं, क्योंकि मैं ये सूचना आप तक पहुंचा रही हूं, ये लेसन आपको समझा रही हूं। तो आपको जो ये सूचना मिल रही है, कोई भी जानकारी मिल रही है, मेरे जरिए मिल रही है, तो मैं आज क्या हूँ, सेंडर हूँ, यानी कि प्रेषक हूँ। और आप क्या है, प्राप्तकर्ता यानी कि रिसीवर यानी कि ग्राही, क्योंकि आप ये लेसन सुन रहे हैं, समझ रहे हैं, नोटबुक में नोट कर रहे हैं, तो आप क्या हैं, प्राप्तकर्ता हैं। और सूचना अथवा विषय, सूचना अथवा विषय क्या है, हमारा आज का चैप्टर सिक्स लेसन संचार की प्रक्रिया। तो इसको पहुंचाने की जो प्रक्रिया है, ये जो प्रोसेस है, इसी को हम कहते हैं संचार की प्रक्रिया, कम्युनिकेशन का प्रोसेस। इस प्रक्रिया में विभिन्न तरीकों से सूचना के आदान प्रदान में वह लचीलापन शामिल है जिससे प्रेषक और प्राप्तकर्ता दोनों सूचना को ठीक-ठीक, स्पष्ट और पूर्ण रूप से समझ लें। और देखिए ये जो प्रक्रिया है इसमें अलग-अलग तरीकों से सूचना का आदान प्रदान होता है। बोलकर हो सकता है, शब्दों के माध्यम से, संवेगों से हो सकता है, हाव भाव से हो सकता है, हमारे आई कांटेक्ट से हो सकता है, लिखकर हो सकता है, चित्रों के माध्यम से, यानी किसी भी माध्यम से जो सूचना का आदान प्रदान है वो हो सकता है। लेकिन शर्त क्या है कि प्रेषक और प्राप्तकर्ता दोनों ही सूचना को ठीक ढंग से और पूर्ण रूप से समझ ले, वही प्रभावी संचार कहलाता है। देखिए हमने इसका एक एग्जाम्पल पहले भी किया था कि आपको फ्रेंच लैंग्वेज नहीं आती और मैं ये पूरा का पूरा चैप्टर आपको फ्रेंच लैंग्वेज में समझा दूं। अब मुझे तो फ्रेंच आती है और मैंने जो बताया वो बिल्कुल सही है, लेकिन आप उस लेसन को नहीं समझ पाएंगे, जो मैं बताना चाहती हूँ आप वो नहीं समझेंगे, तो ये संचार अधूरा है, प्रभावी नहीं है और सफल संचार नहीं है। इसलिए संदेश पर आगे की योजना बनाने के लिए श्रोताओं और दर्शकों की प्रतिपुष्टि भी यह ठीक उसी प्रकार प्राप्त करता है जैसे बाजार में कोई उत्पाद भेजने से पहले बाजार सर्वेक्षण द्वारा किया जाता है। कहने का आशय ये है कि मार्केट में कोई भी जो प्रोडक्ट आता है पहले उसका सर्वे किया जाता है कि जो कस्टमर है उसको प्रोडक्ट कितना चाहिए, कैसा चाहिए, कब चाहिए, कितनी मात्रा में चाहिए, उसकी क्वालिटी उसको चाहिए। तो इस तरह से इसमें भी जो फीडबैक होता है, प्रतिपुष्टि होती है, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। और फीडबैक क्या होता है, जैसे आज का ये लेसन आपको कितना समझ में आया, नहीं समझ में आया, इसी को हम कहते हैं फीडबैक यानी कि प्रतिपुष्टि। संचार की प्रक्रिया किस क्रम में चलती है, यानी इसका सीक्वेंस क्या होता है, इसे हम छोटे-छोटे उदाहरणों से समझ लेते हैं। देखिए, संचार की जो प्रक्रिया है इसके वर्णन का एक तरीका है कि किसने कहा, हू सेड, यानी कि हु इज़ द सेंडर, कौन कह रहा है। अगर हम आज के वीडियो का एग्जाम्पल दें तो मैंने कहा I am sender here, मैं क्या हूँ, प्रेषक हूँ। और क्या कहा यानी कि सूचना क्या है, जानकारी क्या है, आज का ये लेसन है, संदेश क्या है, है ना। किससे कहा यानी कि ग्राही कौन है, रिसीवर कौन है, प्राप्तकर्ता कौन है। कब कहा, किस प्रकार कहा, बोलकर कहा, लिखकर कहा, पेंटिंग के माध्यम से, चित्रों के माध्यम से, व्हाट्सएप के माध्यम से, किस प्रकार कहा, किन परिस्थितियों में कहा। हमने बात की थी औपचारिक और अनौपचारिक परिस्थितियों की, और उसका क्या प्रभाव रहा, यानी कि फीडबैक यानी कि प्रतिपुष्टि, इसी को कहते हैं संचार की प्रक्रिया, प्रोसेस ऑफ कम्युनिकेशन। आमतौर पर किसी भी संचार प्रक्रिया के जो आधारभूत घटक होते हैं उनका चक्र पूरा करने के लिए इसे एक निश्चित क्रम में व्यवस्थित किया जाता है, यानी कि इसका एक सीक्वेंस होता है जिससे कि ये पूरी की पूरी प्रक्रिया पूरी हो सके। और प्रभावी और सफल संचार के लिए पांच घटकों का कुशलता से नियंत्रण किया जाना चाहिए। अब हम बात करेंगे पांच घटकों की, यानी हम बात करेंगे हमारे S M C R E model की। सुनने में थोड़ा टफ जरूर लग रहा है, लेकिन मैंने इसको आपके लिए बहुत इजी बना दिया है। एक बार आप अच्छे से समझ लेंगे तो आपको ये बहुत आसान लगेगा। तो इसे कहते हैं संचार का S M C R E model. क्या है ये S M C R E model, अभी हम इसे समझ लेते हैं। देखिए बच्चों, ये डायग्राम आप अपनी नोटबुक में नोट कर लीजिए क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आपसे क्वेश्चन में पूछा जा सकता है कि S M C R E model का चित्र बनाइए। क्या है ये S M C R E model? देखिए, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं एस की। एस यानी कि स्रोत यानी कि सोर्स, जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं, ठीक है। ये जो स्रोत है ये संचारक, उद्भावक या प्रेषक, हम इसे कुछ भी कह सकते हैं। अभी हम केवल इनके शब्दों की बात कर रहे हैं, आगे हम डिटेल से एक एक करके सबकी बात करेंगे। उसके बाद है एम यानी कि मैसेज यानी कि संदेश, है ना। जो संदेश है वो कोई भी सूचना हो सकती है, कोई जानकारी, कोई विचार, कोई विषय, कोई तथ्य, कोई नैतिक मूल्य, कोई मनोरंजन, कुछ भी जानकारी, कुछ भी जो सूचना है उसे हम कहते हैं एम यानी कि संदेश। उसके बाद है सी। सी से हमारा यहाँ पे आशय है माध्यम यानी कि चैनल। अब जो चैनल है, जो साधन है, माध्यम है, कोई भी हो सकता है। जैसे आज का ये लेसन आप तक पहुंचेगा तो उसमें बहुत सारे साधन हैं। आपका जो फ़ोन है, आपकी टीवी है, ekaksha है, आपका इंटरनेट है, जो ekaksha की ऐप है वो है, तो और भी बहुत सारे इसके साधन हो सकते हैं। उसके बाद है हमारा आर। आर से बच्चों हमारे यहाँ पे आशय है ग्राही यानी प्राप्तकर्ता, यानी कि जैसे हम कहते हैं रिसीवर। अब देखिए रिसीवर यहाँ पे हमने लिखा है दर्शक या श्रोता। अगर हम टीवी देख रहे हैं, टीवी से हमें कोई जानकारी मिल रही है तो वहाँ पे हम दर्शक हैं। रेडियो पे हम कोई प्रोग्राम सुन रहे हैं, वहाँ पे हम श्रोता हैं। तो यहाँ पर आर से हमारा आशय है ग्राही यानी प्राप्तकर्ता, वो दर्शक हो सकता है या श्रोता भी हो सकता है। उसके बाद हमारा अंत में जो शब्द है वो है ई। ई से हमारा आशय है इफेक्ट ऑफ कम्युनिकेशन यानी कि फीडबैक, यानी कि सूचना का प्रभाव, जिसे हम कहते हैं प्रतिपुष्टि। प्रतिपुष्टि या दर्शकों की अनुक्रिया या प्रति उत्तर। तो ये है हमारा S M C R E model. बच्चों आप इसको इंग्लिश में भी नोट कर लीजिएगा क्योंकि आपको लर्न करने में बहुत ईजी हो जाएगा। अब हम एक एक करके सबकी बात कर लेते हैं। फर्स्ट हम बात कर लेते हैं हमारे एस की, जो कि है स्रोत यानी कि सोर्स। देखिए स्रोत वह व्यक्ति है जो संचार की प्रक्रिया को शुरू करता है, यानी कि सेंडर यानी कि प्रेषक। ठीक है, वह पूरी संचार प्रक्रिया को प्रभावी बनाने के लिए उत्तरदायी मुख्य घटक होता है। यानी कि संचार की जो प्रक्रिया है, कम्युनिकेशन का जो प्रोसेस है, उसके लिए जो मेन रिस्पॉन्सिबल पर्सन है वो क्या है, सोर्स है, यानी कि सेंडर है, यानी कि प्रेषक है, क्योंकि वही सूचना या जानकारी या तथ्य को सेंड कर रहा है, पहुंचा रहा है, भेज रहा है, किस तक, रिसीवर तक। वह श्रोता या दर्शक के एक विशिष्ट समूह को इस प्रकार संदेश देता है कि यह न केवल संदेश के सही संप्रेषण में परिलक्षित होता है, बल्कि इससे अपेक्षित अनुक्रिया भी प्राप्त होती है। कहने का आशय ये है कि ये लेसन जो मैं आपको समझा रही हूँ, ये आपको मैं जो समझाना चाहती हूँ वही समझ में आ जाए, ये भी बहुत ज़रूरी है, तभी अपेक्षित अनुक्रिया प्राप्त होगी। अपेक्षित अनुक्रिया यानी मेरा आपको जो ये लेसन पढ़ाने का पर्पज़ है कि आपको ये लेसन समझ में आ जाए, आप अपनी नोटबुक में नोट कर लें, आपको लर्न करने में आसानी हो और आपके एग्जाम्स में मार्क्स अच्छे आए। तो ये उद्देश्य तभी पूरा होगा जब जो सोर्स है वो प्रभावी ढंग से मैसेज को देगा। उसके बाद है आपका शिक्षक, माता-पिता, मित्र, सहपाठी, विस्तार कार्यकर्ता, नेता, प्रशासक, लेखक, किसान, कोई भी सोर्स हो सकता है। इतना ही नहीं, देश के दूरस्थ क्षेत्र से देशज जानकारी रखने वाला कोई जनजातीय व्यक्ति भी हो सकता है। देखिए अगर आप आपके स्कूल की बात करें तो जो आपके टीचर्स हैं वो सोर्स हो सकते हैं, क्योंकि वो डेली आपको कोई ना कोई जानकारी देते रहते हैं। घर पे हम बात करें तो आपके जो पेरेंट्स हैं, माता-पिता या फैमिली का कोई भी मेंबर सोर्स हो सकता है।
जो आपसे अपने एक्सपीरियंस को शेयर कर रहा है, संस्कृति को, नैतिक मूल्य को, व्यवहार को, दैनिक जीवन की बहुत सारी बातों को, तो आपके माता-पिता भी सोर्स हो सकते हैं, यानी कि स्रोत, यानी कि सेंडर। आपके जो फ्रेंड्स हैं स्कूल में या सहपाठी हैं या स्कूल से बाहर भी जो आपके फ्रेंड्स हैं वो भी सेंडर हो सकते हैं, यानी स्रोत, है ना। विस्तार कार्यकर्ता यानी कि जो विस्तार शिक्षा को बता रहा है वो भी हो सकता है, या कोई नेता हो सकता है, कोई राइटर हो सकता है, कोई किसान हो सकता है, कोई सिंगर हो सकता है। और ज़रूरी नहीं है कि जो संचार है वो शहरी क्षेत्र में हो, किसी जनजातीय क्षेत्र में या ग्रामीण क्षेत्र में या देश के किसी भी दूरस्थ क्षेत्र में जानकारी रखने वाला कोई भी व्यक्ति स्रोत हो सकता है, क्योंकि हमने बात की थी कि संचार पूरे सामुदायिक जीवन में व्याप्त है, फिर चाहे हमारा घर है, परिवार है, समाज है, कोई भी क्षेत्र है, वो इससे अछूता नहीं है। अब हम करते हैं एक छोटी सी एक्टिविटी जो आपको इस लेसन को समझने में और ज़्यादा मदद करेगी। ग्रामों या ग्रामीण क्षेत्र में सूचना के संभावित स्रोतों की पहचान कीजिए। अभी अभी मैंने कहा कि जो संचार है वो ग्रामीण और शहरी दोनों क्षेत्र में व्याप्त होता है, तो हम बात कर रहे हैं कि ग्रामीण क्षेत्र में सूचना के कौन-कौन से स्रोत हो सकते हैं, इसे आपको अपनी नोटबुक में नोट करना है। उसके बाद सेकंड नंबर पे है हमारा संदेश यानी कि मैसेज। हमने एस की बात कर ली, अब हम बात कर रहे हैं एम की, क्योंकि हम बात कर रहे हैं S M C R E model की, ठीक है। यह वह विषय या सूचना है जिसे संचारक प्राप्त करने की इच्छा रखता है, स्वीकार करता है या उस पर कोई कार्रवाई करता है। कहने का आशय ये है कि संचारक की जो इच्छा है वो भी होनी चाहिए उस सूचना के बारे में, उसको स्वीकार करने की, उसको पढ़ने की, उसको समझने की, तभी वो जो संदेश है वो प्रभावी होगा। यह कोई भी तकनीक हो सकती है, वैज्ञानिक आम जानकारी हो सकती है, या किसी व्यक्ति, समूह अथवा अधिक बड़े जन समुदाय की रोजमर्रा की जिंदगी या ज्ञान के किसी भी क्षेत्र से संबंधित सामान्य या विशिष्ट विचार हो सकता है। देखिए, यहाँ एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है समझना कि ज़रूरी नहीं है जो संदेश है वो प्रिंटेड मटेरियल होगा या कोई इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन होगी। आप मनोरंजन के लिए कोई जानकारी ले रहे हैं, कोई चुटकुला है, वो भी संदेश हो सकता है, या आप कोई विज्ञान से संबंधित, तकनीक से संबंधित या कोई आम जानकारी ले रहे हैं, या किसी की रोज़मर्रा की ज़िंदगी की बात है, या फ्रेंड्स की आपस की जो गपशप है, कोई भी जो टॉपिक है उसे हम क्या कहते हैं, संदेश कहते हैं, यानी कि मैसेज कहते हैं। अच्छा संदेश सरल, आकर्षक और स्पष्ट होता है। अब हम बात कर रहे हैं एक अच्छे संदेश की। इजी होना चाहिए, अट्रैक्टिव होना चाहिए और क्लियर होना चाहिए। अभी अगर हम इस लेसन के उदाहरण से समझें, मैं जो आपको ये लेसन पढ़ा रही हूँ वो बहुत जल्दी जल्दी या बहुत धीरे धीरे पढ़ाऊँ तो ना ही वो क्लियर होगा, ना ही वो आपको समझ में आएगा। या मैं इस तरह से समझा दूँ, अब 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 स स स स द द द द, मैंने तो बोल दिया लेकिन आपको कुछ भी समझ नहीं आएगा, तो वो एक प्रभावी संदेश नहीं होगा, स्पष्ट नहीं होगा, क्लियर नहीं होगा, ना ही आकर्षक होगा। इसे अपनाए गए चैनलों और ग्राही समूह की प्रकृति और स्वरूप की दृष्टि से भी विशिष्ट होना चाहिए, प्रमाणिक होना चाहिए, उपयुक्त होना चाहिए और प्रयोज्य होना चाहिए। कहने का आशय है जो इसका उद्देश्य है, जो पर्पज़ है, वो भी हल होना चाहिए। अब हम बात कर रहे हैं हमारी एक और एक्टिविटी की। देखिए आज हम बहुत सारी एक्टिविटीज़ करेंगे। क्यों? क्योंकि हमने पिछले वीडियो में बात की थी कि इंद्रियों के आधार पर जो संचार का वर्गीकरण था, आपको याद होगा हमने एक बहुत बड़ी सी टेबल की थी, उसकी लास्ट लाइन क्या थी कि किसी भी टॉपिक को हमने देखा, सुना और अगर उसमें हम इन्वॉल्व भी हो गए, यानी हमने उसको कर भी लिया, हम भी उसमें एक्टिव पार्टिसिपेंट हैं, तो हमें वो और अच्छे से समझ आ जाता है। इसलिए हम बहुत सारी एक्टिविटी करेंगे ताकि आपको ये लेसन बहुत अच्छे से समझ आ जाए, आपको कोई भी एक्टिविटी स्किप नहीं करनी है। तो हमारी एक्टिविटी है कि नहीं दो संचार माध्यम, आप कोई भी उठा लेना, रेडियो है, टीवी है, आपकी मैगजीन्स है, न्यूज़पेपर है, है ना, उससे आपको एक समाचार कथा, अभियान या सामाजिक संदेश पर ध्यान देना है। मैं केवल एक की ही बात कर रही हूँ, आपसे ज़्यादा मेहनत नहीं करवा रही हूँ। तो किसी भी एक पे आपको ध्यान देना है कि कौन सा संदेश वहाँ से आपको प्राप्त हुआ है और आपको उसे अपनी नोटबुक में नोट करना है। है ना इजी सी एक्टिविटी। अब हम बात कर रहे हैं हमारे थर्ड पॉइंट की, जो कि है सी, यानी कि channel S M C R E model. Okay okay, संचार का वह माध्यम जिसके द्वारा कोई जानकारी प्रेषक से ग्राहियों तक पहुंचती है उसे हम क्या कहते हैं? चैनल। सेंडर से रिसीवर तक इंफॉर्मेशन किस माध्यम से पहुंच रही है वही कहलाता है चैनल। आमने सामने बैठकर बात कर रहे हैं, फोन पे बात कर रहे हैं, चैटिंग में बात कर रहे हैं, लिख कर बात कर रहे हैं, इशारों से बात कर रहे हैं, किस माध्यम से हम बात कर रहे हैं उसी को हम कहते हैं चैनल। आमने सामने बैठकर किया गया जो संचार है और मौखिक संचार संचार के सबसे सहज और प्रभावी साधनों में से एक है। हमने संचार किए थे बहुत सारे, एक तरफा, दो तरफा, अंतर्व्यक्तिक, अंतराव्यक्तिक, तो उनमें से जो संचार आमने सामने बैठकर किया जाता है और जो संचार बोलकर यानी जो मौखिक संचार होता है उसे हम सबसे ज़्यादा इफेक्टिव मानते हैं और सबसे ज़्यादा इजी मानते हैं। यह विश्व के बहुसंख्य विकासशील और अल्प विकसित देशों में सबसे अधिक प्रचलित संचार का माध्यम है। यानी कोई भी कंट्री है, फिर चाहे वो डेवलपिंग है या डेवलप हो चुकी है, अल्प विकसित है, कैसे भी कंट्री है, सब में सबसे अधिक जो प्रचलित संचार का माध्यम है क्या है? आमने सामने बैठकर किया गया और मौखिक संचार। लेकिन बच्चों इसकी भी एक सीमा है, क्योंकि जैसे जैसे समय बीत रहा है, समय बीतने के साथ साथ समाज में जो सामाजिक परिवर्तन हो रहे हैं उसकी दृष्टि से अब यह रुख उन्नत जनसंचार माध्यमों और बहु माध्यम प्रौद्योगिकियों की ओर हो गया है। यानी अब टेक्नोलॉजी एडवांस हो गई है, न्यू टेक्निक्स आ गई हैं, लोगों के पास टाइम बहुत कम है, सबकी जो लाइफस्टाइल है बहुत ज़्यादा हेक्टिक हो गई है, इसलिए अब लोग न्यू टेक्निक्स को अपना रहे हैं कम्युनिकेशन के लिए। पहले मीटिंग्स के लिए हम एक दूसरे के पास जाते थे, आजकल जो मीटिंग्स हैं ऑनलाइन हो जाती हैं, है ना। इतना ही नहीं, अगर हमारा कोई रिलेटिव बाहर विदेश में रहता है तो भी हम उससे रोज़ मिल सकते हैं। कैसे? वीडियो कॉल के माध्यम से। कॉन्फ्रेंसिंग ऑनलाइन हो गई है, बहुत सारी चीज़ें हैं जिससे न्यू टेक्नोलॉजी है उनसे जो लाइफ है बहुत ज़्यादा इजी हो गई है। तो अब जो चैनल है वो कितने प्रकार के हो सकते हैं? दो तरह के, जिनमें पहले नंबर पे है अंतर्व्यक्तिक संचार चैनल और दूसरे नंबर पे है जनसंचार माध्यम द्वारा संचार के चैनल। अभी केवल हम इनके नाम कर रहे हैं, आगे के पार्ट्स में हम डिटेल से इनकी बात करेंगे। तो फर्स्ट जो है उसमें क्या हो सकता है, अलग-अलग व्यक्ति और समूह, जिसकी हमने अभी भी बात की। और जनसंचार माध्यम द्वारा संचार के चैनल कौन-कौन से हो सकते हैं? सैटेलाइट, बेतार और ध्वनि तरंगे। बेतार यानी कि वायरलेस, वायरलेस टेक्नोलॉजी का सबसे बड़ा उदाहरण है हमारा मोबाइल फ़ोन। अब हम बात कर लेते हैं एक और एक्टिविटी की। किसी ऐसे पारंपरिक तरीके का आपको पता लगाना है जिसका उपयोग देश के जनजातीय या ग्रामीण लोग अपने क्षेत्रों में महत्वपूर्ण घोषणा करने के लिए करते हैं। देखिए, ग्रामीण क्षेत्रों में और जनजातीय क्षेत्रों में जब भी कोई इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट होती है, महत्वपूर्ण घोषणा होती है, तो उसके अलग-अलग तरीके होते हैं। ढोल बजाकर, गुरुद्वारे में लाउड स्पीकर पे जुलूस निकालकर या और भी अलग तरीके होते हैं। आपको बताना है कुछ तरीकों के बारे में और आपको उसे अपनी नोटबुक में लिखना है। अब हम बात कर रहे हैं हमारे फोर्थ पॉइंट की, यानी कि आर की। आर से हमारा क्या आशय है? रिसीवर यानी कि ग्राही यानी कि प्राप्तकर्ता। संदेश या संचार कार्य के लक्ष्य के रूप में ग्राही या श्रोता या दर्शक कोई भी हो सकता है। हमने बात की थी ना, अगर हम म्यूजिक सुन रहे हैं रेडियो पे या म्यूजिक सिस्टम में तो हम श्रोता हैं, हम टीवी पे कुछ देख रहे हैं हम दर्शक हैं, है ना, आमने सामने बैठकर बात कर रहे हैं, किसी भी रूप में हम संचार कर सकते हैं। ग्राही कोई व्यक्ति या समूह, आदमी, औरत, ग्रामीण, शहरी, वृद्ध या जवान हो सकता है। देखिए, रिसीवर के लिए कोई पर्टिकुलर क्वालिटी फिक्स नहीं है कि लेडीज होगी या जेंट्स होगा। पुरुष, महिला, ग्रामीण क्षेत्र, शहरी क्षेत्र, वृद्ध है, जवान है, बच्चा है, वयस्क है, कोई भी व्यक्ति है वो ग्राही यानी कि रिसीवर हो सकता है। कोई भी व्यक्ति जानकारी को ले सकता है और दे भी सकता है। ग्राही समूह जितना अधिक समरूप होगा और सफल संचार के जो अवसर हैं उतने ही अधिक होंगे। और सफल संचार क्यों ज़रूरी है? क्योंकि जब तक संचार सफल नहीं होगा ये पूरी की पूरी जो प्रक्रिया है वो अधूरी रहेगी। अब हम बात कर रहे हैं एक छोटी सी एक्टिविटी की। जानकारी के ग्राही के रूप में आपको लिखना है कि अगर आपको मौका मिले अपने स्कूल से किसी प्रकार की जानकारी प्राप्त करने का, तो आप किस कोटि की जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं, आपको इसे अपनी नोटबुक में लिखना है। अब हम बात करें हमारे लास्ट पॉइंट की, जो कि है सूचना का प्रभाव यानी कि प्रतिपुष्टि यानी कि इफेक्ट ऑफ कम्युनिकेशन या जिसे हम कहते हैं फीडबैक। देखिए, ये पूरा जो प्रोसेस है S M C R E, ये तब तक अधूरा है जब तक जो प्रेषित संदेश है यानी जो जानकारी भेजी गई है उसके संबंध में अनुक्रिया प्राप्त नहीं हो जाती। ये हमारा लास्ट पॉइंट है। यह किसी भी संचार प्रक्रिया का पहला कदम होने के साथ साथ अंतिम घटक भी होता है। यानी कि जैसे ही जो सेंडर है, यानी जो प्रेषक है, यानी जो सोर्स है, वो जानकारी पहुंचा रहा है तो उसका जो उद्देश्य है वही फीडबैक होती है। यानी जो स्टार्टिंग है और एंड पॉइंट है वो दोनों ही सेम होते हैं। आज मेरा उद्देश्य है कि आपको ये लेसन अच्छे से समझ में आ जाए, आपको ये लर्न करने में बिल्कुल इजी लगे और आपके मार्क्स भी अच्छे आए अगर इससे क्वेश्चन आता है एग्जाम्स में तो। और मैं फीडबैक क्या चाहती हूँ, यही फीडबैक चाहती हूँ कि हमें ये लेसन अच्छे से समझ में आ गया है। इसलिए यह कहा गया है कि संचार प्रक्रिया का पहला कदम भी यही है और अंतिम घटक भी यही है। यदि संदेश की अनुक्रिया वही हो जिसकी संभावना थी तो चक्र पूरा हो जाता है। जो हम एक्सपेक्ट करके चल रहे हैं अगर वही रिजल्ट मिले, वही फीडबैक मिलता है, तो ये पूरा का पूरा जो चक्र है, ये पूरी प्रक्रिया है, ये पूरी सफल हो जाती है। तथापि यदि लक्षित दर्शकों श्रोताओं की प्रतिक्रिया से अपेक्षित परिणाम प्राप्त नहीं होते तो संदेश पर पुनर्विचार किया जाता है, संशोधन होता है और संपूर्ण संचार की प्रक्रिया दोहराई जाती है। कहने का आशय ये है कि ये जो लास्ट जो घटक है, लास्ट पॉइंट है, वो इतना इम्पॉर्टेंट है कि अगर जो दर्शकों की या श्रोताओं की जो फीडबैक है, उनकी प्रतिपुष्टि है, अगर उससे वो परिणाम प्राप्त नहीं होते जो हम चाहते हैं तो फिर उस प्रक्रिया पर, उस संदेश पर फिर से विचार किया जाता है, उसमें चेंजेस लाए जाते हैं और पूरा का जो पूरा प्रोसेस है कम्युनिकेशन का वो दोहराया जाता है। इसका सबसे बड़ा उदाहरण है आपके स्कूल में जब आपको कोई टीचर पढ़ा रही है तो आपने देखा होगा पढ़ाने के बाद आपसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं कि आपको लेसन कितना समझ में आया, पूरा लेसन समझ में आया या नहीं, या लेसन का कोई पार्ट है जो आपको टफ लग रहा है। और अगर आपका आंसर आता है कि हाँ, हमें इस लेसन का ये पार्ट समझ में नहीं आया या ये पार्ट अभी भी हमें लर्न करने में बहुत टफ लग रहा है, तो टीचर उस पर पुनः विचार करता है और दूसरे किसी तरीके से और दूसरे किसी शब्दों में आपको वो लेसन दोबारा समझाया जाता है उस पार्ट को, ताकि आपको वो अच्छे से समझ में आ जाए। ये एग्जाम्पल आपकी बुक में भी दिया हुआ है। प्रश्न पूछने और उत्तर जानने की यह क्रिया कि क्या विषय वस्तु और पाठ समझ लिए गए हैं और फिर से किन विषयों को समझाने की आवश्यकता है, इसी को हम कहते हैं प्रतिपुष्टि यानी कि फीडबैक। उसका सेकंड एग्जाम्पल है समाचार पत्रों और पत्रिकाओं में छपे पाठकों के पत्र, संपादकों और लेखकों को दी गई प्रतिपुष्टि, यानी कि हर कोई अपना एक्सपीरियंस शेयर करता है जानकारी को लेकर, जानकारी कितनी समझ में आई, कितनी प्रभावी थी या हमारे लिए कितनी मीनिंगफुल थी, उसी को हम कहते हैं प्रतिपुष्टि। एक और इसका एग्जाम्पल है रेटिंग या टीआरपी। टीआरपी बच्चों क्या होती है? टेलीविज़न रेटिंग पॉइंट, है ना। इसमें क्या होता है, दर्शकों से फीडबैक यानी प्रतिपुष्टि प्राप्त की जाती है। टेलीविज़न कार्यक्रमों की उत्तमता का निर्धारण बिंदु होता है, यानी कोई प्रोग्राम आप कितना ज़्यादा देख रहे हैं, आपका एंटरटेनमेंट कितना हो रहा है, आपको कितना अच्छा लग रहा है, आप उसे देखना चाहते हैं या नहीं, या वो जानकारी मीनिंगफुल है या नहीं, उसे को हम कहते हैं टीआरपी। और यही जो है फीडबैक यानी प्रतिपुष्टि का माध्यम है। तो ये था हमारा S M C R E model. अगले वीडियो में हम बात करेंगे संचार के माध्यमों की, यानी संचार माध्यम क्या है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.